RajNagar पंचायत भवन में मछुआ मत्स्य जीवी सहयोग समिति का हुआ पुनर्गठन, पारसनाथ गोप बने अध्यक्ष। RajNagar स्थित पंचायत भवन में मछुआ मत्स्य जीवी सहयोग समिति की विशेष बैठक वन बिहारी महतो की अध्यक्षता में संपन्न हुई। बैठक में मछुआ मत्स्य जीवी सहयोग समिति कैसे बढ़े, मत्स्य पालन कर अधिक से अधिक किसानों को रोजगार से कैसे जोड़ा जाए, मछली का उत्पादन कैसे अधिक हो, इस पर विचार विमर्श किया गया। इसके पश्चात मछुआ मत्स्य जीवी सहयोग समिति का निर्वाचन सह बीसीओ शंकर साव एवं प्रशासक निर्मल लकड़ा की देखरेख में समिति का पुनर्गठन किया, जिसमें सर्वसम्मति से पारसनाथ गोप को अध्यक्ष, मकरध्वज कैवर्त को सचिव, बीजू बास्के को कोषाध्यक्ष बनाया गया। इसके अलावा श्रीमती शांति सोरेन एवं सुश्री सुखमती टुडू को सदस्य बनाया गया। नव मनोनीत अध्यक्ष पारसनाथ गोप ने कहा कि समिति ने जो मुझे जिम्मेवारी सौंपी है उनको मैं बखूबी निभाऊंगा। प्रखंड क्षेत्र के सभी मत्स्य पालक को सरकारी लाभ से जोड़ते हुए मत्स्य उत्पादन को बढ़ाएंगे। सचिव मकरध्वज कैवर्त ने कहा कि समिति का गठन होने के बाद अब समिति पूर्ण रूप से सक्रिय हो जाएगा। बैठक में मुख्य रूप से रमेश हांसदा, जयपाल मुर्मू, सोमनाथ महतो, मुनीराम हेम्ब्रम, शमसार मुर्मू, गुरुप्रसाद महतो, चतुर हेम्ब्रम समेत कई उपस्थित थे।
अपना कार्य को निर्वहन करने के लिए समिति के जितने सदस्य हैं सभी को मछली पालन का बहुत से ऐसे सदस्य हैं जिनको मछली पालन की जानकारी नहीं है। मछली का प्रोडक्शन हर तालाब में बहुत कम हो रहा है, उसका प्रोडक्शन को बढ़ाना है और अधिक से अधिक मछली का उत्पादन करना है। और उन लोगों को मछली पालन के बारे में बहुत सा ऐसा जानकारी है जो लोगों को अभी पता नहीं है, जो सबको ट्रेनिंग करवाना है और मत्स्य पालन में अधिक से अधिक उत्पादन हो। और सरकारी योजनाएं जो है उसको बहुत कोई को मालूम नहीं है, जो सभी सदस्य को योजना के बारे में जानकारी देना और सरकारी योजना को कैसे लाभ लिया जाएगा इसके बारे में जानकारी उपलब्ध कराना होगा, प्राथमिकता होगा।
कैसे कैसे करेंगे जागरूक आप?
जागरूक के समय समय पर इन लोगों को ट्रेनिंग करवाना होगा, मछली पालन का ट्रेनिंग करवाना होगा। और जो हम लोग का कार्यकारिणी जो बैठक होगा उसमें सारा जो सरकारी योजना के बारे में बताना होगा।
नाम हुआ सर आप?
पारसनाथ
पारसनाथ
गोप
क्या आज क्या नियुक्त किए गए आप?
अध्यक्ष।
मछुआ मत्स्यजीवी सहयोग समिति लिमिटेड Rajnagar के मैं सचिव वर्तमान बना हूँ और ये मेरा मछुआ समिति है। मछली पालन का संबंध में मेरा सदस्य के बीच जितना भी ज़रूरत हो, जो भी आवश्यकता पड़ता है, मैं हर तरह से मैं साथ दूंगा और अपना निष्ठापूर्वक काम करूंगा।
वैसे क्या काम करना पड़ता है?
मछली पालन का विधि विधान से जानकारी दिया जाएगा। लगन से मछली पाले तो कितना हूँ गरीब क्यों ना हो, वो उजाला से उजाला बनेगा और उसका दूर दुख निश्चित रूप से दूर हो जाएगा।
इस मछुआ मत्स्यजीवी सहयोग समिति की ओर से मुझे कोषाध्यक्ष के रूप में जिम्मेदारी दी गई है। इस जिम्मेदारी को मैं अपने तन मन धन से सहयोग करूंगा और आज से पहले जो भी हुआ है मत्स्य पालन क्षेत्र में या समिति की ओर से मैं प्रखंड स्तर के जितने भी ग्रामीणों को और जितने भी सदस्यों को हमारे सहयोग समिति से जुड़े हुए हैं उन सभी को आर्थिक रूप से परिपक्व करने का मैं प्रयास करूंगा। और जितने भी योजनाएं हैं, चाहे प्रधानमंत्री मत्स्यजीवी के तरफ से जो योजना आती है या राज्य सरकार के तरफ से मत्स्य जीवी के तरफ से जो भी योजना आती है, मैं अपने लाभुकों के साथ साथ अपने समिति के सदस्यों के साथ उनको मैं शेयर करूंगा और जागरूक करूंगा कि मत्स्य पालन एक ऐसे जीविकोपार्जन क्षेत्र है जो आज तक कोई भी उसमें हानि या घाटा नहीं हुआ है। यह एक ऐसे जीविका पालन है जो कभी भी मछली अपने के व्यापार में जो लगे हैं वो आगे ही बढ़े हैं, पीछे नहीं आए हैं। आज मत्स्य पालन और मछली का जो उत्पादन है हमारे झारखंड में सर्वाधिक हो रहा है और उम्मीद करते हैं कि इस झारखंड क्षेत्र के जो मत्स्य पालन है वो सर्वाधिक होंगे और हमारे देश से ज़्यादा लाभान्वित होंगे।